हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI KI PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। दोस्तों, आप लोगों ने पेट का एग्ज़ाम तो ज़रूर दिया होगा पिछले साल जो हुआ था, और उसके ऊपर बवाल मचा हुआ है लेखपाल की भर्ती को लेकर। परंतु साथ में एक बहुत अच्छी भर्ती आई थी जिसका नाम था आपका यूडीए, एलडीए और सप्लाई इंस्पेक्टर। इसमें तीन पद आए थे और तीनों के लिए आपको अलग-अलग अप्लाई करना पड़ा था। अब इम्पोर्टेंट बात यह है कि अब तक जब इसकी वैकेंसी निकाली गई, सब काम हुए, तो इन लोगों ने इसका सिलेबस नहीं दिया। पहले लोअर पीसीएस के अंतर्गत ये सब चीज़ें आती थी, परंतु ये अब लोअर पीसीएस के अंतर्गत ना आके अलग-अलग ये आई हैं। तो अब इसमें बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन हो गया है। आप लोगों ने देख रहे हैं तो आपने अप्लाई ज़रूर किया होगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। डिटेल से इसका सिलेबस डिस्कशन करेंगे, पैट के कट ऑफ के बारे में देखेंगे और आपके एग्जाम के बारे में देखेंगे, और भी बहुत सारी चर्चाएं इसमें करने वाले हैं। साथ में एक बात मैं आपको बता दूं, RAM JI KI PATHSHALA वही चीज़ पढ़ाता है जो आपके एग्जाम में ये आएगी, ठीक है। इसमें क्या आएगा, आपका जीएस आएगा, हिंदी आएगी, दोनों की दोनों चीज़ें RAM JI KI PATHSHALA पर आपको निःशुल्क रूप से पढ़ाई जाती हैं। तो आपको क्या काम करना है, आपको सब्सक्राइब ज़रूर करना है और मैक्सिमम शेयर करना है, इतना तो आपको करना ही पड़ेगा। देखो, मैं आपको एक बात बताता हूँ, जो अपनी ये लोअर पीसीएस की वैकेंसी है आई है, इसमें कुल मिलाकर छिहत्तर सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स पद थे, जिसमें आ, सबसे ज़्यादा जो पसंदीदा पद है वो पद लोगों का है सप्लाई इंस्पेक्टर। सप्लाई इंस्पेक्टर जो है वो आपके खाद्य विभाग में, किसमें? खाद्य विभाग में। और जो ये यूडीए और एलडीए वाले पद हैं, इनकी संख्या क्रमशः ग्यारह और बीस है। ये दोनों के दोनों आपके UPSSSC विभाग के स्वयं के पद हैं। तो क्योंकि ये बहुत अच्छी पोस्ट है तो काफ़ी लोगों ने इसके लिए अप्लाई किया, बट सबसे बड़ी समस्या सबके दिमाग में यही आई कि भाई सिलेबस क्या होने वाला है। तो एक बार मैं पीडीएफ खोल देता हूं और आपको डिटेल डिस्कशन करते हैं। ध्यान से आप लोग इस चीज़ को देखते रहिए। एक सेकेंड, आप थोड़ा सा बस वेट कीजिए, आपके सामने पूरा का पूरा पीडीएफ खुल के आ जाएगा। कई बार थोड़ा डिले वगैरह हो जाता है। हाँ, ये खुल गया है। या थोड़ा अपन इसको बड़ा कर लेते हैं। देखो, आपको शायद दिखाई दे रहा होगा। हाँ ठीक। हम्म, आप ही देखो, आ, ये अपना ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं बोर्ड। आप यहाँ पे देखो, इसमें आ, ये जो नोटिस निकाला है ये किसने निकाला है? उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, यानी कि आपके UPSSSC ने। और इक्कीस तारीख को ये निकाला गया था। कब निकाला गया था? इक्कीस तारीख को निकाला गया था। अब इसमें आप आपके संदर्भ में ही सब बातें लिखी गई हैं। एक बार मैं इसको थोड़ा करता हूँ।
ये अभी हमने अभी नया ही सेटअप करवाया है, इसलिए हमको धीरे धीरे इसका अभ्यास बनेगा। ठीक है, ये देखिए क्या लिखा है इसमें कि आपका जो ये अधीनस्थ सेवा चयन आयोग है, इसने पीईटी के आधार पर 2021 के आधार पर प्रवर एवं अवर वर्ग सहायक और पूर्ति निरीक्षक पद की मुख्य परीक्षा हेतु विज्ञापन ये ये पूरा लिखा हुआ है यहाँ पे। ठीक है, अब उक्त विज्ञापन के बिंदु 10 में यह उल्लिखित है कि लिखित परीक्षा हेतु परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम को आयोग की वेबसाइट पर यथा समय पृथक से प्रकाशित किया जाएगा। वो इन लोगों ने पाठ्य योजना को और पाठ्यक्रम को अलग से प्रकाशित अब कर दिया है। ठीक है, देखते हैं इनका पूरा का पूरा सिस्टम क्या है, कैसे है। परीक्षा योजना देखते हैं, सीधे अपने काम की चीज पे आते हैं, परीक्षा योजना देखते हैं। ये देखिए ध्यान से आप लोग, परीक्षा योजना में आपका क्या दिया हुआ है कि भाई आपके कुल प्रश्नों की संख्या होगी 100, यानी कि 100 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और 100 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको टाइम दिया जाएगा 120 मिनट, यानी कि 2 घंटे का समय आपको दिया जाएगा। 2 घंटे का समय आपको यहाँ पे दिया जाएगा। इस पूरी की पूरी परीक्षा में दो भाग होंगे, भाग एक और भाग दो। भाग एक में आता है आपका सामान्य अध्ययन, यानी कि आपका जीएस आएगा। क्या? जीएस। और जीएस कितने प्रश्न पूछेगा? जीएस पूछेगा 60 प्रश्न, और एक प्रश्न एक नंबर का होगा, तो इसलिए 60 क्वेश्चन 60 नंबर के। और दूसरा पूछेगा हिंदी, हिंदी के हैं आपके 40 प्रश्न और 40 ही अंकों के, तो कुल मिला के कुल हुए 100 प्रश्न और 100 नंबर के। एक इंपॉर्टेंट बात अपने दिमाग में आप लोग डाल लीजिए, इसमें बोला है कि ऋणात्मक अंकन भी होगा, यानी कि नेगेटिव मार्किंग भी होगी। और अगर आप आ, एक क्वेश्चन सही करते हैं तो आपको एक नंबर मिलेगा, और अगर, अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपके 0.25 नंबर काट लिए जाएंगे, यानी कि एक चौथाई नेगेटिव मार्किंग आपको देखने को मिलेगी। एक क्वेश्चन सही करते हैं तो आपको क्या होगा, एक नंबर मिलेगा, और यदि आप चार क्वेश्चन गलत कर देते हैं तो आपका एक नंबर कट जाएगा। ये बात आपको ध्यान रखनी। अब अब आगे देखो बढ़ते हैं, धैर्य से वीडियो देखते रहो, सब चीजें आपको यहाँ पर समझ में आ जाएंगी। सब चीजें आपको अब डिटेल से एक बार इसका डिस्कशन करते हैं, किसका, अपने पाठ्यक्रम का। ये देखो यहाँ पाठ्यक्रम दे दिया है, थोड़ा बढ़ा के दिखाते हैं। देखो यहाँ पे इन्होंने पूरे के पूरे जो 60 क्वेश्चन है आ, उनका पूरा का पूरा हिसाब किताब दिया हुआ है। ठीक है, पूरा का पूरा हिसाब किताब दे रखा है कि भाई भाग एक में हम पूछेंगे क्या, जीएस पूछेंगे जो 60 नंबर की होगी। कितने की, 60 नंबर की होगी। अब इन 60 नंबर में से पहला आप देखो यहाँ पे पहले पॉइंट में दे रहा है कि भारतीय इतिहास एवं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। भारतीय इतिहास एवं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में आपका क्या क्या आ जाएगा, आपका प्राचीन इतिहास आ जाएगा, ठीक है, प्राचीन आ जाएगा, मध्यकालीन आ जाएगा और आपका आधुनिक आ जाएगा।
और साथ में दोस्तों आपका क्या आएगा, साथ में आ जाएगा आपका Indian national movement, Indian national movement, ये सब चीजें आ जाएंगी। ये दस अंकों का आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद भारतीय संविधान की विशेषताएं, विशेषतः संसदीय कार्यप्रणाली, न्यायपालिका, पंचायती राज, इनमें से विशेषतः पूछा जाएगा, यानी कि दूसरे नंबर पर दस नंबर का आपसे कॉन्स्टिट्यूशन ही पूछेगा। तीसरे नंबर पर आपको यहां ध्यान देना है, ये भूगोल कौन सा, इंडियन ज्योग्राफी, ठीक है, ना तो फिजिकल ज्योग्राफी पूछ रहा है, ना ही वर्ल्ड ज्योग्राफी पूछ रहा है, इंडियन ज्योग्राफी पूछ रहा है और साथ में इंडियन इकोनॉमी पूछ रहा है। पांच अंकों का यहां से पूछेगा। उसके बाद चौथे नंबर पर साइंस पूछेगा, पांच नंबर की, ठीक है, साइंस में से तीनों होगा आपका, कौन कौन सा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, यानी कि भौतिक, रसायन और जीव विज्ञान, साथ में एनवायरनमेंट भी इसी में आएगा। उसके बाद पांचवा जो सबसे ज्यादा पसंदीदा है, भारतीय एवं वैश्विक समसामयिकी से संबंधित प्रश्न, यानी कि आपका करंट अफेयर भी इसी में पूछेगा, करंट अफेयर्स पूछेगा पांच नंबर में, ठीक है। और उसके बाद छठे पे भारत में शिक्षा, स्वास्थ्य, ग्राम्य विकास एवं विकास परक योजनाओं संबंधित प्रश्न। इसके लिए आप एक काम करना, जो RAM JI KI PATHSHALA की ग्राम विकास की पूरी की पूरी सीरीज चल रही है वो आपको बहुत अच्छे से कर लेनी है ग्राम विकास वाली, तो आपका एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ऐसी गारंटी है। पांच प्रश्न यहां से पूछेगा। और उसके बाद उत्तर प्रदेश की शिक्षा, संस्कृति, कृषि, उद्योग, व्यापार और विकासात्मक योजनाएं, यानी कि यूपीजीके की पूछेगा आपसे, शिक्षा के बारे में पूछेगा, कल्चर पूछेगा, आपसे क्या पूछेगा, ये कृषि, उद्योग, व्यापार और विकासात्मक विकासपरक योजनाएं। तो ये सब चीजें, स्पेशली ये वाला पॉइंट और स्पेशली विकासपरक योजनाएं, ये आपको ग्रामीण परिवेश में मिल जाएगी, आपको वहां से देख लेना है। तो दस दस बीस और पाँच पच्चीस पाँच तीस, ठीक है, पाँच कितना हो गया, पैंतीस चालीस पैंतालीस, यानी कि अभी और भी है, ठीक है, अभी और भी है, इसको बढ़ाते हैं, ठीक है, यहाँ ये रहा, अभी यहाँ तक पूरा होगा इसका, देखिए ये आपने देख लिया होगा। मैं इसका पीडीएफ भी डाल दूंगा Telegram में, Telegram ज्वाइन कर लीजिए। और उसी के साथ में देखो ये इसने क्या काम कर दिया, इसी में आपका मैथ भी घुसा दिया है, यानी कि इसमें मैथ भी आपका आने वाला है। प्रारंभिक गणित, पूर्ण संख्या भिन्न, मतलब सिंपल ही है, पूर्ण संख्या, भिन्न, दशमलव, प्रतिशतता, साधारण अंक, गणितीय समीकरण, औसत और तालिका की व्याख्या, विशेषणात्मक संबंधी प्रश्न, ये कुल मिला के आपसे पूछेगा दस नंबर का। और उसके बाद कंप्यूटर से संबंधित प्रश्न पूछेगा पांच अंकों की। तो ये सब चीजें जो हैं अब धीरे धीरे RAM JI KI PATHSHALA अपडेट होना शुरू हो गया है और सब चीजें आपको मिलेंगी। तो आपको चैनल को ज्वाइन जरूर कर लेना है, सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। साथ में जीएस की प्रैक्टिस सीरीज शुरू करने वाले हैं जो सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, तो आपको उसमें जरूर ज्वाइन कर लेना है, अच्छे से पढ़ लेना है। अब हिंदी के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। देखो हिंदी आएगी चालीस अंकों की, यहीं पे है ना। बीस अंकों का क्या आएगा, बीस अंकों का आएगा आपका संधि, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, लिंग, समश्रुत भिन्नार्थक शब्द, मुहावरे लोकोक्ति, अशुद्धियाँ, अंग्रेजी से हिंदी, हिंदी से अंग्रेजी में अनुवाद आधारित प्रश्न, ये बीस अंकों में आएंगे। अपठित गद्यांश, इन सबको मैं बहुत अभी ये सब इसकी जिम्मेदारी आप मुझ पे छोड़ दो, ये सब मैं आपको करवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, ये सब मैं आपको करवा दूंगा। अभी एग्जाम के बारे में डिस्कशन करेंगे, देखेंगे कैसे कैसे सब चीजें हैं। तो अपठित गद्यांश वगैरह ये प्रत्येक पर पांच प्रश्न आएंगे, दो गद्यांश आपसे पूछेगा दस अंकों के, और पत्र लेखन, शासकीय, अर्धशासकीय परिपत्र, अधिसूचना, प्रेस विज्ञप्ति आदि से संबंधित प्रश्न आपके दस अंकों के पूछे जाएंगे। तो कुल मिला के पूरी की पूरी बात यही है। अब एक दो छोटा सा डिस्कशन कर लेते हैं अपन इस चीज पे। यहाँ पे देखिए कि बहुत सारे लोगों के सिलेबस तो हम लोगों ने देख लिया है, सिलेबस मैं आपको बता ही चुका हूँ।
पेट कट ऑफ के बारे में मतलब बहुत ज़्यादा आप लोगों के बीच में टेंशन बनी हुई है और एक मजाक का माहौल पूरा का पूरा बना रहता है, क्योंकि आपने देखा है कि अभी इन लोगों ने पिछले साल पैट लिया, अगले पैट की तैयारी है और एक भी भर्ती अब तक ही उस चीज़ में नहीं करवा पाए और बवाल और खड़ा कर दिया इन लोगों ने। पहली बात तो पैट को यदि प्री एग्जाम मान रहे हो तो पहले ही बताओ कि भाई मेन में इतने बच्चे लेंगे, और अगर पैट को पात्रता परीक्षा मान रहे हो तो एक जैसे टेट में, सी टेट में होता है, एक निर्धारित अंक होते हैं कि भाई इतने अंक लेके आने और आपका काम हो जाएगा। बट इन लोगों ने ऐसा कुछ नहीं किया, तो इसकी पैट के कट ऑफ को लेकर बहुत ज़्यादा लोग टेंशन में है। बट उससे पहले आप देखो खेल कितना बड़ा हो गया है, आठ हज़ार पिचासी पदों के लिए इन लोगों ने कट ऑफ जहां भी लगाई वो सब आपको पता है, और दो लाख सैंतालीस हज़ार प्लस लोगों को इन लोगों ने इसमें बुलाया। तो कुछ लोगों के इनका कहना है कि हमने कैटेगरी वाइज ज़्यादा बुलाया है, कैटेगरी वाइज पंद्रह पंद्रह गुना बच्चों को बुलाया है, और ओवरऑल लगभग आप देखेंगे तो तीस गुना बच्चों को बुलाया है। तो इस हिसाब से आप लोगों बहुत सारे व्यंग करते रहते हैं कि भाई इस हिसाब से तो लगभग पिचहत्तर छिहत्तर वैकेंसी है, छिहत्तर वैकेंसी है ये वाली जो सप्लाई ऑफ इंस्पेक्टर की है, यूडीए एलडीए वाली, तो इसमें अगर तीस गुना बुलाएगा तो इक्कीस सौ प्लस बच्चों को ही बुला पाएगा। तो देखो ऐसा अभी कुछ भी इसके बारे में ठीक ठीक अनुमान लगा पाना आ, पता नहीं है कि मतलब क्या हो सकता है इसमें, क्योंकि अब आप देखो कि अगर इक्कीस सौ बच्चों को बैठाएगा तो क्या ही एग्जाम लेगा इसमें, क्योंकि आठ हज़ार पिचासी पदों के लिए जो इन लोगों ने एग्जाम मतलब शॉर्टलिस्ट किया है उसमें ही बहुत मतलब जल्दबाजी में काम कर लिया, ना आरक्षण का ध्यान रखा, लड़कियों की कट ऑफ लड़कों से ऊपर लगी, तो कोर्ट ने इनको फटकार लगाई थी लगभग चार पाँच दिन पहले। तो अपन थोड़ा सा मतलब यहाँ बिजी थे, थोड़ा समझ नहीं पा रहे थे कैसे कैसे करना है। अभी भी आज सुबह से लगे हुए हैं और ये वीडियो दस बार रिकॉर्ड करने के लिए तैयार हो चुके हैं, पर बिजली ने बुरा हाल कर रखा है क्योंकि बारिश वारिश की वजह से कुछ नहीं है, और स्टूडियो का लोड इतना होता है कि वो बिजली पे चलती है, इन्वर्टर पे तो बहुत मुश्किल से ही चल पाती है। तो
अभी कोर्ट ने फटकार लगाई कि भाई क्या मतलब तुमने ड्रामा बना रखा है, या तो तुम ढंग से आ, करो, नहीं तो मैं पैट का एक कट ऑफ घोषित कर दूंगा, कोर्ट ने बोला है। तो अभी इसके बारे में कुछ भी ठीक ठीक से नहीं कहा जा सकता है। बाकी आप लोग तैयारी करते रहो, जीएस आना है, ठीक है, जीएस आना है आपका, हिंदी आना है इसमें, और जीएस हिंदी और प्लस उसी में आपका कुछ गणित का भाग है, तो आप अच्छे से तैयारी करते रहो, ठीक है। हिंदी और जीएस के लिए अब हम धीरे धीरे बहुत मेहनत करेंगे, अच्छे से करेंगे सब चीज़ों को। बट एक बार थोड़ा सा स्टूडियो अभी एक दो एक दो दिन ही हुआ है, तो ठीक से सेटअप हो जाए सब चीज़ें और काम आपके लिए चल जाएगा। अब और बड़ा प्रश्न आपका है कि भाई एग्ज़ाम कब तक होने वाला है सर? तो भाई देखो, एग्ज़ाम पहले तो अभी बहुत सारे एग्ज़ाम इनके पेंडिंग है। इन्होंने अभी स्वास्थ्य कर्मियों का एग्ज़ाम लिया है, चलो वो तो इन लोगों ने एग्ज़ाम ले लिया दोस्तों, है ना, स्वास्थ्य कर्मी का। बट उसके बाद ये लेखपाल वाला एग्ज़ाम इनके सिर का दर्द बना हुआ है, लेखपाल वाला एग्ज़ाम सिर का दर्द बना हुआ है। उसके बाद इन लोगों को एक वो आईटीआई जो अनुदेशक है, वो आईटीआई इंस्ट्रक्टर है, उसका एग्ज़ाम लेना है, इनको जेई का एग्ज़ाम लेना है, और इनको एक अपना वीडियो का भी लेना है, वीडियो री एग्ज़ाम भी इन लोगों को लेना है। तो ऐसा मतलब बहुत सारे एग्ज़ाम हैं। और एक एग्ज़ाम अभी और बताता हूँ मैं आपको, इनको लेना है जो आपका लेखपाल हो गया, सब हो गया। एक एग्ज़ाम अभी मेरे माइंड से एकदम निकल गया है, तो अभी मुझे नहीं लगता कि लोग अभी एकदम से एग्ज़ाम लेने वाले हैं, ठीक है, टाइम थोड़ा सा लगेगा संभवतः। अगर आप माने तो अभी ये लेखपाल के एग्ज़ाम 19 तारीख के लिए बोल रहे हैं कि भाई हम उन्नीस उन्नीस जून में एग्ज़ाम लेंगे, पर जो इनके हालात चल रहे हैं उसको देख के थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, क्योंकि पूरी की पूरी गड़बड़ियाँ पूरे के पूरे सिस्टम में इन लोगों ने फैला रखी है। अब देखो हाई कोर्ट की तरफ से क्या निर्णय आता है, पर इतना तो आप मान के सक, चल सकते हैं कि आपके पास दो माह का समय तो है ही, दो माह का समय तो आप है ही, आप इसको टारगेट करके चलिए और बहुत अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि अब मैं आपको एक बात बता दूं, कंपटीशन भी हाई हो गया है और कंपटीशन से ज़्यादा धांधली हाई हो गई है। तो अगर आप जेन्युइन बच्चे हैं तो आपको ज़्यादा ही पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि कोई सुनने वाला तो यहाँ पर है नहीं। तो उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी, बात पसंद में आई होगी। सारी अपडेट मैं आपको देता रहूँगा। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे RAM JI की पाठशाला, मैं हूँ राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।